हेलो एवरीवन सबसे पहले आप सबको के टू फेक्ट से ग्यान में स्वागत है फ्रेंड से आप वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है अगर आप एक 12 बोड एस्पिरेंट है तो विकाज हम 1 आवर में कम्प्लीट करने वाले है फिजिक्स के फूल सिलेबस के टॉप 50 अब्जेक्टिफ कोचंस जो कि आप लोग के लिए बहुत ही हेलफुल होने वाली है अगर आप फूल वीडियो देख लेते हैं तो बिलीफ कीजिए कि जो आपके एक चाम हॉल में पेपर होगा फिजिक्स का उसमें बहुत कोचंस हैसे होंगे जो डाइरेक्ली मेच करेंगे या उसके सीमिलर होंगे या इस से रीलेटेड कंसेप्ट यूज करने को या देखने को मिलेंगे इसमें कुछ हवा हवाई नहीं होगा इसमें हर कोचंस को हम details में solve करेंगे deeply solve करेंगे और कोचंस से related जो भी extra point होंगे वह हम सारे लिखवाएंगे तो आप लोग copy pen लेकर करके बठिएगा और जो भी points है वह आप लोग लिखते चलिएगा एक अच्छे से notes पना लिजिएगा त ताकि उनकी भी help हो सके तो चलिए questions की तरफ move करते हैं first question is the force acting between two electrons separated by distance r is proportional to यानि कि दो electrons है उसके बीच का distance r है तो force और r में क्या relation यहीं बताना है तो इसके लिए आपको force का एक बहुत famous formula होता है जो आप लोग को हमेशा याद होना चाहिए वह होगा f is equals to one upon four pi epsilon naught q1 q2 by r square तो यहाँ पर पूछा है force और r में relation ताफ लग देख रहा है r square कहा है denominator में है तो यहाँ से हो जाएगा force is inversely proportional to r square तो यहाँ पर हम one upon r square को क्या लिख सकते हैं r power minus 2 देखेंगे ना क्योंकि यहाँ पर पूछा है तो यहाँ पर force is proportional to r power minus 2 हो जाएगा वहीं अगर inversely proportional पूछता तो हो जागा inversely proportional r square होता ठीक ना पर पूछा है तो r power minus 2 तो आप लोग यह ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा r power minus 2 तो यहाँ पर option number c is the right answer r power minus 2 तो चलिए अब next question की तरफ move करते हैं second is the dimensional formula for electric flux electric flux का dimensional formula पूछा है तो इसमें बहुत एक concept use होगा extra चीजें भी हम आपको बताएंगे जिसके लिए हमने अलग से page add किया है क्योंकि छोटे से screen पर सभी चीज़ लिख पाना काफी difficult है देखो इस तरह के questions जब भी आए ना dimensional formula आला तो जिसका पूछे उसका जो जो आपको formula है उसको recall किजिए और जिससे easy लगे उससे आप लोग जल्दी से बनाने कोशिच किजिए जैसे यहाँ पर flux का पूछा है dimensional formula तो यहाँ पर flux का दो formula होता है तो हमने लिखा है यह हो गया ghost theorem से और एक हो गया यह वला जो definition बताता है यहाँ से दोनों से हम निकाल सकते हैं तो यहाँ पर हम पहले से निकालते हैं पहला क्या है अपका flux is equal to q into one of one epsilon node यहाँ पर q का रखना होगा तो q का q is equal to होता है i t देखिए यहाँ पर हमने लिख रखा है q is equal to i t और i current है तो उसका empire हो गया और t का t हो गया time का t हो गया तो यहाँ से आप लोग यहाँ पर आप लोगों को रखना है और फिर क्या है one of one epsilon node का अब देखिए यहाँ पर epsilon node का भी निकालने के लिए आप लोग को दो तरीका है यहाँ पर दो मिठाट है आप लोग एक हो गया कि आप लोग के force का जो पिछले slide में मैंने formula बताया उससे कि यहाँ पर भी आपका epsilon node है तो यहाँ से भी आप लोग निकाल सकते हो यहाँ इससे easy होगा कि अग यहाँ पर Newton का क्या हो गया जो force हो गया यानि यहाँ पर force का dimensional रखना है तो उसको अभी हम यहाँ पर लिख दिये हैं तो यहाँ से आप लोग रह करके यहाँ से जल्दी आ जाएगा epsilon node का dimensional और अगर यहाँ से आप लोग कीजी आगा यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा लिंदी ह हो जाएगा तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं force का तो यहाँ पर one of one epsilon node को one of one epsilon node को एक तरफ रखिए एक साइड में और बाकी सब को एक साइड में तो यहाँ पर हमने रखा है और जो यहाँ पर देखिए one of one four five यह तो dimensionless है तो इसको छोड़ करके बाकी अलग-अलग कर दी है अब यहाँ पर मतलब जिसका जिसका अपको डैमेंसिना रखना है यहाँ पर रख करके आप लोग कीजिएगा तो यहाँ पर epsilon one of one epsilon node का निकल कर आएगा आपका dimensional formula तो इसको अव लगा करके आप लोग को फूट करना है कहाँ पर यहाँ पर जब आप लोग-फूट कर दीजि कि यहाँ पर a-1 है और option में i-1 है यहाँ पर दोनों देखिएगा जो दिया होगा वहीं आपका right answer होगा तो यहाँ पर i दिया है तो i वाला आपका right answer हो जाएगा तो यहाँ पर b is the right answer और यहाँ से भी आप चाहते तो निकाल सकते थे जो कि यह और easy होता इसका definition से फलक्स का definition होता है electric field into क्या बताता एरिया तो यहाँ पर electric field का एक formula होता electric field का क्या होता है electric field is equals to force of a cube not आप लोगको यह भी याद रखना है एक आप लोग यह याद रख लेना electric field का formula तो यहाँ पर हम लोग इसका value जो जो है उसका value और area का आप लोगों का सबका रखियेगा आप लोगों dimensional formula तो वह निकाल करके आपका वहीं आ जाएगा जो हमने यहाँ पर निकाला है तो यहाँ पर be the right answer तो यहाँ पर देखिए मैंने यहीं कोहचान में आप लोगों को बहुत चीज़े बताई जो कि आप लोगों को वैसा याद रखना है जैसे कि आप लोगों को एक हो गए आपका यहाँ कि यथी हे आपका क्यूः यहाद रखना है और फोर्स वाला यह आप लोगों को याद रखना है तो कभी-कभी आप लोग देखिए यह वाला भी बहुत इंपोर्टन है जब साइलन नॉट का भेलो कभी कभी भेलो भी पूच सकता है तो यहां से भी आप लोग याद रखना है सब तो यहां पो एक कुछ चीजे है जो मैंने एक्षटा चीजे बताई है जो कि आप लोग को नॉट कर लेना इस बाइन इलेक्ट्रिक डाइफॉल और इलेक्ट्रिक डाइफॉल मोमेंट पी इन और उनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फिल्ड यानि कि इलेक्ट्रिक फिल्ड यह होगा इलेक्ट्रिक फिल्ड में जो आपका इलेक्ट्रिक डाइफॉल है यह होगा इलेक्ट्रिक डाइफॉल टॉरक क्राइब होता है इसलिक्त होता है याणनि पीक्रों सब्सक्राइब होता है यहीं चीज आपको ध्यान रखना क्योंकि यहां पर option dot वाला भी होगा और cross वाला भी होगा तो यहीं ध्यान देना है कि इसमें हमको cross वाला लिखना है तो इसमें direct यहीं पूछा है तो आपका यहां पर देखिए option number a is the right answer होगा अब इसमें जो extra चीजे जो मैं आपको बताने वाला हूँ वह important है ठीक ना तो वह जो चीजे मैं आपको बता रहा हूँ कि यहां पर इसको हम क्या लिख सकते हैं ठीक ना तो maximum होने के लिए sin theta को one होना पड़ेगा तो one होने के लिए theta value क्या रखेंगे हम 90 degree रखेंगे तो अगर 90 degree रखेंगे तो आप torque जो होए वह pe होगा और यहीं maximum torque होगा ठीक ना और यहां तो यह question इसे भी बन सकता है कि theta value 90 पर जो torque होगा क्या होगा तो torque क्या हो जाग तो यहीं हो जाएगा थिक ना ऐसे भी option दिया होगा तो ऐसे question बन सकता है तो यह होगे आपका maximum torque के लिए theta value क्या होना चाहिए और यह और question बन सकता है कि theta के कि value पर जो आपका maximum torque हो हाव हो जाए ठीक ना यानि जो torque है वह जो टॉर कए है वह तहीं किया होजाएए थेटा के किस भायलू पर आपका हाफ हो 좌एगा तो maximum वहलू क्या होता है t e होता है न, तो इसको हाफ होने के लिए क्या करना पड़ स्धीटा को हमको 1 बाता वहरण को कि कि थीटा पका होने के फोने के लिए थीटा का भयूआ अब क्या होना चाहिए हुआ खिंद छीजी यदर क्वाघ करने हे ठीटा के 2 यक्षण के ओर नाटे पर जो टॉर्क होता है वह क्या होता है टॉर्क मैक्सिमम होता है और ठीटा इस को स्टू 30 पर जो टॉर्क है टॉर्क का जो मैक्सिमम वैलू है ठीक ना यानि वह क्या हो जाता है मैक्सिमम वैलू हाफ हो जाता है ठीक ना हाफ हो जाता है और ठीटा को वैलू 0 डिग्री और 180 पर टॉर्क एक्ट नहीं करेगा तो जीरो या 180 ठीक ना तो वन जीरो या 180 तो यह तीन कंडिशन होती है आपको जो हमेशा आप लोग को इस पर याद रखना है यहां से भी कोच्छन बन सकता है नेक्स्ट कोच्छन इस the work done in a moving a unit positive charge through a distance x on a equipotential surface equipotential surface के details में मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने कुछ subjective questions करवाए हैं जो कि आप लोग के लिए बहुत helpful हो सकता है तो भी आप लोग देख लीजिएगा अगर नहीं देखे होंगे तो जिसमें अगर हमें एक्जाम में कभी कभी definition लिखने को आ जाता है equipotential surface का तो मैंने उसमें सब कराया है तो भी आप लोग देख लीजिएगा तो यहां पर देखिए एक कोई positive charge है यहां से यह हो गया आपका equipotential surface और यहां positive charge से आपका क्या है इलेक्ट्रिक फिल्ड निकल रही है यह जो है इलेक्ट्रिक फिल्ड यहां से निकल रही है और यह बोल रहा है कि एक unit positive charge है वह भी x distance पर तो यहां से कोई x distance पर एक कोई unit positive charge है जो जो की equipotential surface पर move कर रही है यानि कि यह कहीं orbit पर move कर रही है तो इसका work done क्या होगा work done work done zero नहोगा क्योंकि इसमें कोई displacement नहीं आ रहा है तो इसका work done जो होगा zero होगा तो इसका right answer क्या होजगा c is the right answer इसमें एक चीज़ गर समाझने वाली बात है कि इसमें पूछ देगा कि यह जो electric field lines है और यह जो equipotential surface है यह वाला इसके बीच का जो एंगल होता हुआ कितने होता है तो वह होता है 90 degree याद रखना है आप वह होता है कितना 90 degree देखिए यह हर questions related हम ज्यादा है ज्यादा चीज़े बताने कोशिश कर रहे हैं ताकि paper में किसां घूमा करके questions है आप लोग उसको बना लो वो छूटे नहीं यह हम ध्यान में रख रहे हैं तो चलिए अब next question देखते हैं next question is the electric field intensity inside a charged hollow sphere conductor is तो यह direct property से पूछा है कि charged hollow sphere conductor के inside जो electric field intensity है क्या होती है तो जीरो होती है ठीक ना यह direct property होती है कि charged hollow sphere की conductor के inside electric field intensity जीरो होती है तो यह सब मैंने कराया है वीडियो में आप लोग लिंक मैं उसका दे दूंगा description में आप लोग वहां से भी देख सकते हैं तो चलिए अब next question की तरह बढ़ते हैं next question is a conductor of capacity 20 millifarad is charged to 1000 volt the potential energy of the conductor find करना है तो यहाँ पर देखिए आपको C दे दिया है 20 millifarad तो इसको हम लिख सकते है 20 into 10 के the whole power minus 3 farad और यहां दिया है आपका वी दे दिया है 1000 volt तो इसको हम लिख सकते है 10 के the whole power 3 volt तो यहां पर potential energy of conductor निकालना है तो इसका formula होता है u is equal to 1 upon 2 c v square तो यहां पर हम c और v का value put करेंगे और यहां से हम लोग easily find कर सकते हैं 20 into 10 के the whole power minus 3 into v का square यानि 10 के the whole power 6 हो जाएगा अब इसको फर्दर पर करेंगे तो आज आएगा आपका 10 के the whole power 4 joule तो यहां पर आपका राइट आंसर जो है वह हो जाएगा आपका B B is the right answer तो चलिए अब next question की तरफ बढ़ते हैं next question is the emf of a cell is measured by तो यहां पर emf पूछा है तो देखे यह में दिया है बोल्ट о Mi China तो बोल्ट do Mi टर से हम इलेक्रीक पोटैंशल मेजर करते हैं या पोटैंशल डिफ्रेंश बीट्विन in the circuit और जो पोटैंशियों मीटर है इस से हम EMF करते हैं और जो EM постро है इससे रहें करेंप इन दस्वार्टroot करते हैं इसमें current को major करते हैं meter से और bolt-o-meter से हम electric charge को major करते हैं तो यहाद पर EMF पूछा है तो इसका राइट एंसर बी हो जाएगा तो यहाँ पर आपको चार चीजे याद रखने वाली है तो आप लोग ये चारों चीजे याद रखना है तो चलिए अब हम next question की तरह बढ़ते हैं next question is कि चौप्स करेंट रूल is related to principle of conservation of charge यानि कि कि चौप्स करेंट के रूल के बारे में पुछा है जो principle of conservation of charge का होता है तो यहाँ पर c is the right answer हो जाएगा आपका तो चलिए अब next question की तरह बढ़ते हैं next question is electron bolt is a measure of यहाँ पर electron bolt पूछा है यहाँ just हमने second and last question में यह बताया कि जो potential difference है वह मेजर करते हैं किस से बोल्ट मीटर से और जो charge है वह हम मेजर करते हैं बोल्ट आ मीटर से और करेंट जो है इसको हम ए मीटर से मेजर करते हैं तो यहाँ पर एक बच्छा सेफ एनर्जी तो यानि हम एनर्जी को जो है हम मेजर करते हैं electron bolt से यहाँ पर c is the right answer हो जाएगा तो देखिए अब हम बढ़ते हैं next question की तरह is the torque experience by current carrying loop of magnetic moment m and placed in a magnetic field b तो यहाँ पर पूछ रहा है कि एक कोई loop है एक और यहाँ से जो आपका एक current i है जो carry हो रहा है और यहाँ क्या है magnetic field है तो यह पूछ रहा है इसमें relation क्या होगा torque के respect में तो यहाँ पर cross वाला relation होगा यानि torque is equals to m cross b यानि यहाँ पर option number a is the right answer हो जाएगा यहाँ पर आपका कोई battery attach है तो यह आपका कोई complete circuit है जिससे current i जो है follow कर रहा है तो यह बोल रहा है कि जो one percent है वह किस से follow कर रहा है galvanometer के थुरू तो यानि galvanometer से one percent means zero point zero one i flow कर रहा है और बाकी के बचे जो 99 percent है वह आपका flow कर रहा है cent से यानि zero point nine nine i तो इसको हम क्या लिख सकते हैं this into this is equal to this into this तो क्या हो जाएगा 0.99 i into s is equal to zero point zero one i is further इसको solve करने पर आपका answer निकल करता है गा g by 99 तो यहां पर a is the right answer हो जाएगा तो चलिए अब next question की तरह बढ़ते है current is flowing in a circular coil if the radius is the coil is double then the value of magnetic field intensity at its center will be यानि क्या आपको पता होगा कि magnetic field intensity b is equal to होता है mu not in i by two r तो यहां पर बोल रहा है कि अगर हम r को double कर दें r को अगर हम क्या कर दें double कर दें तो जो b1 है वो क्या होगा b1 क्या होगा तो यहां पर हो जागा क्या आपका mu not in i by two into two r तो यहां पर आप लोग देखिए कि हम क्या इसके बदले में जो है क्या रख सकते हैं mu not in i by two r इसके बदले इसके place में हम क्या रख सकते हैं क्या होगा b यानि कि b1 is equal to हो जाएगा आपका b by two यानि कि यहां से आप लोग को क्या देखने को मिल रहा है कि जो b1 है वो क्या हो जा रहा है अगर radius जो r है उसको अगर double करें तो यहां पर आपका b जो new magnetic field intensity है से वह हाफ हो जा रही है तो यहां पर आपका right answer हाफ हो जाएगा यानि कि b is the right answer तो चलिए अब next question की तरह बढ़ते हैं तो working of a dynamo is based on यानि जो working of dynamo किस पर based होता है emi पर यानि electromagnetic induction पर तो इसका right answer हो जाएगा b तो अब चलिए next देखते हैं next is unit of self-inductance is यानि self-inductance का unit होचा है तो इसके लिए एक formula होता है indeed emfe is equals to l into di by dt तो यहाँ पर जो self-inductance है l इसका unit find करना है तो हमको इसको एक side रखेंगे और बाकी सबको एक side तो एक क्या हो जाएगा l is equals to e dt by di तो यहाँ पर देखिए e जो emf है उसका unit हो जाएगा volt और time का हो जाएगा second और जो i है उसका हो जाएगा ampere तो यहाँ से आप लोग देखिए जो होता है आपका volt per ampere यहाँ पर इसका यह होता है कि इसके equal इस ohm के ohm होता है उसके equal होता है into second तो इसी को हम बोलते है ohm into second क्या होता है is equal होता है henry is equal होता है henry ओके न यहाँ पर right answer का हो जाएगा आपका henry यहाँ पर आपको याद रखने वाली चीज है henry equivalent किसके किसके होता है ohm into second और एक होता है waver by ampere और आपको यह भी पता होना चाहिए कि waver जो है वह किसका unit होता है phalox का ठीक न तो यह आप लोग तींची का याद रखिएगा तो इसका right answer क्या हो जाएगा c is the right answer तो चलिए अब next question दिखते है if n1 and n2 are number of turns in primary and secondary coil of a transformer then तो यहाँ पर आपको याद रखने माली चीज है ns is greater than np means जो number of turns in secondary coil is greater than number of turns in primary coil यह अपका होता है तो यहाँ पर देखिए n1 जो है वह किसके लिए है primary के लिए और n2 जो है वह secondary के लिए है तो हम primary a के place पर हम n1 रखेंगे और secondary के place पर हम n2 रखेंगे तो बात वही है यादि n2 is greater than n1 तो यह आपका right answer हो जाएगा यानि b is the right answer तो चलिए अब next दिखते है power factor of LR circuit LR circuit कैसा होता है यह हो गया L और यह हो गया R और यहाँ से कोई battery attached है और यह complete circuit है L हो गया R होता है तो यहीं हो गया आपका LR circuit तो इसका power factor पूछा है power factor is equal होता है R by root under R square plus omega square L square तो यहीं होता है आपका answer power factor और यह जो denominator में हो resultant होता है तो इसका right answer क्या हो जाएगा B is the right answer तो चलिए अब next question देखते हैं the ratio of value of magnetic field B vector at same distance from midpoint of a small magnet at its axial and equatorial position तो इसमें magnetic field पूछ रहा है axial और equatorial position पर तो जो magnetic field होता है axial पर ओ होता है mu naught 2m upon 4 pi r q और जो magnetic field होता है equatorial पर ओ होता है mu naught m upon 4 pi r q तो यहां पर हम देखेंगे कि इसका क्या पूछ रहा है ratio तो ratio अगर इसका देखेंगे तो क्या हो जाएगा इससे 4 pi r q से 4 pi r q cancel हो जाएगा और mu naught से mu naught m से m यहां पर बचेगा आपका शिर्फ 2 raise to 1 2 ratio 1 तो यहां पर आपका right answer हो जाएगा 2 raise to 1 यहां पर आपका right answer next angle of dip से question है the angle of dip at magnetic pole of earth is 90 degree means b is the right answer next is the direction of transmission of electromagnetic wave is parallel to e cross b not will be b cross e यह आप लोगों को ध्यान देने वाली चीज़े क्योंकि यह confuse कर सकता है तो पहले electric field होता है तेन cross में अपका magnetic field होता है तो आप लोग याद रखने और इसे related और जो चीज़े है वह होती है कि जो e cross अपका e vector और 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 जो और बी वेक्टर आर पर्पेंडिकूलर तो इच अदर इच अदर और और पर्पेंडिकूलर तो डिरेक्शन अफ प्रोपोगेशन तेन याप लोग याद रखना प्रोपोगेशन तो यह आप लोग को याद रखने वादी चीज है क्योंकि हो सकता है आपका एक्जाम में पूछ दे कि इन दोनों के बीच का एंगल क्या होता है इफ इलेक्ट्रिक फेल और मैगनेटिक फिल्ड के इलेक्रो मैगनेटिक वेव में तो आप लोग क्या मार कर बीच क्या हो जाएगा दी तो चरी अब नेक्स्ट देखते हैं आयन अर बबल इंसाइड वादर सांस दूटल इंटर्नल रिफलेक्शन मींस यह जी दा राइट अंसर नेक्ट इस the equivalent focal length of co-axial contact combination of two lenses of power minus 15D and plus 5D will be तो यहाँ पर आपका equivalent focal length पूछ रहा है तो यहाँ पर आप देखिये जो आपका P1 है जो lens power of first lens वो है आपका minus 15D और जो P2 है वो आपका कितना देखिया है पॉलस 5D तो यहाँ से हम equivalent power क्या निकल करके आएगा minus 50 plus 5 is equal minus 10D तो यह आपका हो गया power equivalent अब आपको पूछ रहा है कि जो हो है आपको क्या पूछ रहा है equivalent focal length हो जाएगा आपका 1 upon P तो 1 और P के place पर आप क्या रहा कियेगा minus 10 तो यह हो जाएगा meter में और इसको हम क्या option में आपको centimeter में option दिया है तो इसको centimeter में change करेंगे तो minus 1 upon 10 meter को centimeter बदालने के लिए 100 से multiply करेंगे तो 10 से 100 आपको कितने बार में cut करेंगे 10 बार में यानि आपका answer निकल करके आएगा minus 10 centimeter तो यह ही आपका हो गया equivalent focal length minus 10 centimeter means A is the right answer तो चलिए अब next देखते हैं the final image in astronomical telescope is जो final image होता है astronomical telescope में वो होता है आपका virtual inverted याद रखिएगा हमेंसा end magnified magnified तो यह होता है बनता है आपके किसमे astronomical telescope में तो इसमें से virtual inverted आपके C option में C option में दिया है तो C is the right answer होगा अगर आपको इन तीनों में से कोई दो option दे या एक भी दे तो आप लोग यह ध्यान रखिएगा अगर inverted न देखा के magnified देता तो भी O वाला option आपका right होता तो चलिए next देखते हैं next is cylindrical lenses are used to correct defect of eye call इसमें cylindrical lenses भूशा है तो हम आपको चारो option के बारें बता दे रहा हैं क्योंकि यह important है क्योंकि कोई भी आ सकता है आपका तो देखिए माईओपिया के लिए यूज होता है आपका concave lens hypermetropia के लिए यूज होता है आपका convex lens और astigmatism के लिए होता है आपका cylindrical lens और press byopia के लिए आपका होता है bifocal lens तो यह आपको मैंने चारों के बारें बता दिया तो यहाँ पर क्या पूछा है आपका cylindrical lens तो आपका answer हो जाएगा c is the right answer तो चलिए next देखते हैं देखिए अभी तक अगर आप हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो कर लिजिए और यह वीडियो आप लोग को कैसी लग रहे हैं कितना आप लोग के लिए helpful है वह हमें comment करके बताएए और अगर अच्छी लग रहे है तो इसके लिए तो एक like बनता है है next वीडियो आप लोग को किस topic पे चाहिए इस सब आप लोग comment करके बताएए कि नेक्ट वीडियो हमें इस topic पे चाहिए हम लोग को इस चीज की ज़रूरत है तब नई से हमें भी help मिलेगे तो आप लोग comment किया किजिए तो चलिए next question देखे है in relief scattering of light intensity of scattered light is proportional to the wavelength lambda in the form of तो यह होता है क्या होता है आपका amount amount of intensity intensity is proportional to fourth power of lambda यानि wavelength तो यह आपका होता है क्या answer हो जाएगा one upon lambda power four यानि कि आपका option number d is the right answer तो चलिए अब next रिखते है next is the color of a thin film is due to diffraction और scattering यह तो होगा नहीं dispersion भी नहीं होगा इसका right answer हो जाएगा interference यानि यह is the right answer next is brevaster law is यानि अगर आप लोगों ने optics में polarization पढ़ा होगा वहीं आप लोगों को brevaster law पढ़ना है तो वहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो होता है आपका यह जो होता है आपका refractive index होता है refractive index of medium mu और यहाँ पर यहाँ पर आप लोग लिख सकते है आप इससे समझ आएगा IP यानि polarization angle होता है यह जो होता है IP यह होता है आपका polarization angle तो यह brevaster law का equation यह होता है means B is the right answer next is the energy of a photon of wavelength lambda is यहाँ पर energy of photon पुछाए तो इसका formula होता है E is equal to hc y lambda होई यह जो होता है आपका planks constant होता है planks constant होता है आपका planks constant अब इसका जो value होता है वह होता है 6.63 round of into 10 power 34 joule second तो यह जो लाइन है आप लोग के लिए important है क्योंकि कभी-कभी एक्जाम में directly push देता है कि what is the value of planks constant या यह से भी push सकता है कि what is the unit of planks constant तो value आप लोग के याद रखना है और आप लोग unit अगर पुछें तो आप लोग joule second तो option में आपको joule per second भी होगा joule second भी होगा तो यह आप लोग को ध्यान रखना है दो चीज़े blanks constant से और यहाँ पर एक चीज़ देखिए एक और चीज़ है यहाँ पर क्या है c c जो है आपका वह क्या है आपका speed of light है और इसका value जो होता है 3 into 10 power 8 meter per second होता है तो यह भी आप लोग को value जो है इसका याद रखने वाली चीज़ें क्योंकि यह भी numerical में यूज होता है तो यह इतनी चीज़ें आप लोग को याद रखनी है तो चलिए next question देखते है next is which of the spectral line of hydrogen spectrum lies in visual region यहां फरसी visual region में जो कौन सी जो series होती है वो लाइक करती है यह पूछा है तो चलिए इससे पहले हम आपको जो जो series होती है उस और किस region में लाइक करती है वो हम बताते हैं जो important है तो इसमें जो होती है आपकी फरस्ट होती है आपकी लाइमन सीरीज जो लाइक करती है लाइमन सीरीज लाइक इन अल्ट्रा व्याइलट रीजन में लाइक करती है और सेकेंड बालमर शीरीज जो की बीजबल लाइट में लाई करती है और जो पास्चन है पास्चन सीरीज लाइज इन अल्ट्रा फेराड लाइट तो यह जो तीन चीजे है यह कौन से सीरीज किस रीजन में लाई करती है यह आप लोग के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है जो कि इसमें से कोई भी आपको पास्चन इसको अब लेकिन लाइमन में अल्ट्रा वायलत है और इसमें अल्ट्रा फेराड है तो यह आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा इसमें से बहुत चांस है मतलब की आने का तो यह याद रखिएगा तो चलिए यहाँ पर लेकिन इसमें क्या पुछा भीज बीजबल रिज़न पुछा है बीजबल रिज़न में कॉन सी जो एस्पेक्टर लाइट ने कॉन से सिरीज जो लाइक करती है तो वोफ हो गया आपका बीजबल रिज़न या बीजबल लाइट में तो वोगया आपका बालमल बालमर सिरीज यानि उप्षन ये is the right answer अगर आपक फ्लोइंग इज चार्ज लेस पार्टिकल यहां पर चार्ज लेस पूछा है तो यहां पर आप लोग पता होगा कि जो आलफा पार्टिकल होता है वो पोजिटिव चार्ज होता है बीटा पार्टिकल जो होता है वो आपका नीगेटिव चार्ज होता है प्रोटॉन जो होता है वो भी positive होता है और एक और होता है इसमें आपका particle में gamma गामा जो होता है आपका ये neutral होता है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और इसमें देखिए इसमें जो आपका option d है photon यहीं जो होता है आपका charge less particle होता है तो d is the right answer तो ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा इकजाम में ऐसे भी अगर पूछे देखिए आलफा particle की nature के सी होती है तो निगेटिव होती है और बीटा आल्फा पार्टिकल पुजिटिव होती है बीटा निगेटिव होती है और गामा जो हो वो निउटरल होती है तो यह इतनी चीज़ें आप लोग याद रखिएगा तो चलिए अब नेस्ट कोर्चन देखते हैं और next is the time during which the quantity of any radioactive material becomes half of its original value is called तो यह definition है और यह definition किसका है half life का half life जो होता है ओ होता है आपका half life इसकी value याद रखिएगा यह क्या होता है t half is equal होता है आपका इसका value कितना होता है yes अपका 0.693 ओफन लेमडा तो यह जो होता है आप लोग के लिए अगर objective में या numerical में आप लोग को सिर्फ लेमडा का जो है value दिया हो और उसका half life पूछे तो आप लोग इस पर put करके सिर्फ लेमडा का value पूट करके आप लोग यहांसे find कर सकते हैं half life तो यह हो गया आज तो इसका right answer क्या होगा बी half life और अगर इस half life भी इस the right answer यह अगर half life का definition भी पूछे तो आप लोग यह लिख सकते हैं the majority charge carrier in n type semiconductor is तो यहां पर n type semiconductor में क्या होता है जो majority charge आपका carry करता है तो यह आपका होता है elektron इन टाइप semiconductor में electron होता है जो majority charge carry करता है और इस से रिलेटर यह भी आ सकता है कि पी टाइप समी कंड़क्टर में क्या होता है जो मेजुरेटी चार्ज करता है तो आपका हो जाता है होल तो आप लोग को को ये चीज़ा याद रखने है कि एंड टाइप में इलेक्ट्रोन होता है एंड टाइप में N type semiconductor में आपका electron होता है जो majority charge carry करता है और P type में जो होता है आपका holes holes जो होता है वो majority charge carry करता है तो इसको आप लोग इसमें confused मत होईएगा देखिए वो बहुत बचे इसमें confused हो सकते हैं कि N type में क्या होगा P type में क्या होगा तो इसके लिए हम आपको एक चीज बता रहा है अब इसको हम याद रख सकते हैं हमें से के लिए जो A N है N, N means negative और जो electron पर कौन सा चार्ज होता है negative चार्ज तो इसको आप लोग ऐसे चीज़े हम बता रहे हैं इसमें वह है आपका कि इन टाइप में सब का आप लोग नोट अच्छे से पॉइंट बना बना करके आप सब इसको नोट कर लिजेगा क्योंकि यह बहुत हेल्फ करेगा आपको तो इन टाइप में अब इंप्यूरिटी भी फूछ सकता है कि इन ट्राइप वाइलेंट इंप्यूरिटीज इसमें ट्राइप वाइलेंट इंप्यूरिटीज होती है तो अब ट्राइप वाइलेंट इंप्यूरिटीज क्या होती है कौन सी होती है तो वह होती है जीस इलिमेंट के वाइलेंस इलेक्ट्रोन कितने है वाइलेंस इलेक्ट्रो ठीरी लाइक गुरूप नमबर 30 आप लोग देखिएगा गुरूप नमबर 30 में आपको फैलन्स इलेक्ट्राण 3 मिलेगा लाइक ब्रॉण हो गया गैलियम हो गया और तो वह से ही अब एन टाइप में भी होता है अप लोग एन टाइप में आपका क्या क्या हो जागा इसमें जो impurity होती है वो होती है आपका पेंटा पेंटा भायलेंट ठीक ना पेंटा भायलेंट होती है पेंटा भायलेंट और इसमें जो पेंटा भायलेंट क्या होता है तो जिसकी जिसके वायलेंस इलेक्ट्रोन में कितने इस एक्जामपस आपको हो जाएगा group 15 से अरसेनिक हो जाएगा तो हम आपको इस सारी चीजे बता रहे हैं क्योंकि कोजन्स कैसे भी आ सकता है इधर उदर घुमा करके भी आ सकता है तो इसलिए हम आप लोगों को सभी चीजे बता रहे हैं तो आप लोगे सभी चीज़े पॉइंट बना करके आप लोग अच्छे से नोट कर लिजिएगा नोट्स बना लिजिएगा यह देखते रहिएगा next is in full wave rectification if input frequency is 50 hertz then output frequency will be तो यहाँ पर input frequency दिया है और output frequency आप सब बोल रहा है find करने के लिए तो आप लोगे यहाँ पर एक चीज़ याद रेखने वाले चीज़े की जो आपकी output output frequency होती है वह equal होती है twice of input इनपूट फ्रीक्वेंसी ज़िए तो इहां पर आउट behट्पुट पुछी रहा है तो यहां पर छोता है इनपुड के तो इनपुड का इनपुड़ फ्रीक्वेंसी कितनी दिया है 50 तो это до 100 हेद्ट तो यहां पर आपका अंसर right अंसर क्या हो जाएगा सी तो यहां पर एक और चीज देखिए कि यहां पर input दिया था और आपसे पुछ लिया था output तो आप लोग निकाल लिए अगर आपको output दिया होता अगर माल लिए यह दिया होता 50 Hz और आपसे input पुछता तो वो कितना हो जाता वो आपका half हो जाता यानि 50 by 2 यानि वो 25 Hz हो जाता तो Is it the resistance of ideal voltmeter का रिष्टियन्स होता है जो होता है आपका our mm होता है और जो आपका iDial है यह द्योन यह अपि दोनों चीज याद रखेगा कोई भी पूचश सकता है कि और वोल्ट मिटर का रिस्टेंज क्या होता है यह वाट इस रिस्टेंज ऑफ आईडियल एमीटर तो वह हो जागा आपका जीरो और बोल्ट मीटर का इन फाइनाइट तो यह दोने चीज़ आप लोग याद रखिएगा तो चलिए अप नेक्स्ट कोशन देखते हैं इसको बाइनारी मेर करना है तो देखिए इसको कैसे करतेbles को बाइनारी मेर करना के लिए यहाँ पर 15 को हम ढीबाइट करेंगे 2 से तो 2 7 अपका हो जाएगा 14 और remainder 1 फिर से इसको 2 से डिवाइड करेंगे ऊपका 1 बचेगा और फिर इसको 2 से करेंगे इसको तब तक 2 से डिवाइड करते रहेंगे जब तक यहां पर आपका 1 ना आजाए तो इसको फिर से two one जा two a remainder आपका one बचेगा तो यहाँ पर one one आ गया तो अब इसको अब छोड़ देंगा अब यहाँ से आप लो answer निकालने के लिए आपको इसको reverse में नीचे से उपर जाना पड़ता है answer लिखने के लिए तो नीचे क्या है one इसको भी सामिल करना पड़ता है है इसमें one one और फिर यहाँ पर का है one और यहाँ भी है फिर one फिर से one तो यहाँ पर four one हो गया और इस binary है तो बैइनारी को üzग है तो है तो यहाँ पर हम two लिखेंगे तो यहाँ पर right answer जो हो जाएगा one 11 11 तो यहाँ पर right answer आपका c is the right answer तो यह ऐसे होगा अगर हम इसी को 1111 यह बाइनारी है इसको हम अगर decimal में कैसे convert कर सकते हैं यहाँ पर decimal में इसको हम कैसे convert कर सकते हैं तो वह आपका rule होता है इसमें one है one into यहाँ पर two two power यहाँ पर remains कितने digit थे कितने बचे तीन तो यहाँ पर power में three हो जाएगा फिर plus करेंगे और फिर one ही है second place पर तो वह भी हो जाएगा आपका one into two two तो आपका लिखना ही है और उसका power आप देखिए कितना बचे अब दो बचे तो इसका दो हो जाएगा फिर one ही है तो one into two और पावर यह घड़ जाएगा फिर से one into two power zero तो आप लोग तब तो करना जब तक two power zero ना आजए ठीक ना तो अब इसको आप कादर solve करोगे तो यह हो जाएगा आपका eight plus यह आपका हो जाएगा four plus two plus one तो एक क्या हो जाएगा आपका फिर से आपका decimal में change हो जाएगा तो आपका हो जाएगा 15 देखे ना binary से अगर decimal पूछे तो आप लोग ऐसे से याद रखिएगा क्योंकि इस अब्जेक्टिव में आ सकता है आई होब कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा तो चलिए इसके लिए हम आपको दो कोहचां से देते हैं जिसका अंसर आपको नीचे कॉमेंट करना है कोहचा नमर फर्स्ट इस आपको 42 से आपको कईभर्ट करना है किसमें बाइनारी में ओके और क्यान नमर two इस आपको 101111 और ये बाइनारी से कईभर्ट करना है किसमें डेसिमल में तो आप लोग यहाँ पर क्या होगा आप लोग इसका आंसर नीचे झरू जरूर से कीजियेगा हम भी देखना चाहते हैं आप एब को कितना समय आ रहा है तो चलिए आप next question देखते हैं which frequency range is used in tv transmission ? तो tv transmission मे कौन स्व्रिक्वेंश्य range होते है वो होती है 30 MHz to 300 MHz इसका right answer C हो जाएगा next is the logic gate in which the output Y is product of its two input A to B तो इसका हम details में बात करेंगे next question में तो यहाँ पर फिलाल समझे जो यहाँ पर दे दिया है क्या A into B is equal Y तो यह जो boolean expression होता है वो होता है end gate का होता है तो यहाँ पर right answer आपका हो जाएगा B next is the boolean expression for non gate तो यहाँ पर non gate के लिए boolean expression पूछाए तो चलिए इससे पहले हम आप लोगों के लिए जो भी important gates होते हैं उसके symbol और उसके boolean expression बता दे रहे हैं ताकि exam में किसी का भी पूछे तो आप लोगों कैसा ना लगे कि हम लोग नहीं पड़े थे फर्स्ट देखते हैं or gate तो or gate का जो symbol होता है वह आपका a होता है जिसमें a and b जो है आपका a होता है आपका input और जो y है वह आपका output होता है तो इसका जो boolean expression होता है दोनो input को add कर देता है यानि a plus b is equal to output y आ जाता है तो यह आपका हो गया boolean expression और यहाँ पर second है आपका end gate इसका symbol हो जाएगा यह वाला और इसका जो boolean expression होता है वो उसको multiply कर देते हैं दोने input को multiply a into b तो यह होता है और जो nor gate होता है nor gate तो देखिए nor gate और or gate nor से ही sorry or से ही यहाँ पर nor बना है देखिए कैसे symbol आपका same ही है सिर्फ आपको यहाँ पर थोरा सा different देखने को मिलेगा यहाँ पर आपका जो point लागा है यहाँ पर एक point बना है तो यहीं symbol में difference होता है और boolean expression में भी शिर्फ बार का difference होता है यहाँ पर शिर्फ a plus b का बार हो गया है और इसमें जो है शिर्फ a plus b होता है तो a हो गया और next non gate है तो a non gate आपका end gate से ही बना है देखिए कैसे symbol सेम है शिर्फ यहाँ पर यहाँ पर point जैसा दिखाई दे रहा है होता है और इसका भी जो end का होता है a into b और इसका भी a into b होता है पर इसका बार होता है ठीक ना और next है not gate इसका symbol आपका यह होता है तो a different होता है और इसमें जो है आपका शिर्फ a कहीं input होता है ओके तो इसका जो boolean expression हो सिर्फ उसी का बार होता है input a का बार तो यह जो आप लोग की टोटल चीजे है आप लोगों को इसमें से यह स्वारी चीज आप लोगों को हमें से याद रहनी चाहिए ठीक ना बहुत ही आप लोगों के लिए important है ठीक ना यह याद रखने वाली चीज है क्योंकि या किस gate का boolean expression है तो into देखिएगा तो end हो जाएगा अगर plus देखिएगा तो और हो जाएगा या आप लोगों सिंबल भी पूछ सकता है कि यह सिंबल किसका है तो इस तरह से कुछ भी पूछ सकता है तो आप लोग हर तरह से जिस topic को पढ़ रहे हैं उसको अच्छे से पढ तो इसके लिए तो time लगेगा हाँ थोड़ा video लंबी होगी तो इसे आप लोग घवडाएगा मत अगर आप लोग को आता है तो skip करके आगे बढ़ सकते हैं हम ऐसे बना रहे हैं जैसे कि हम सब के लिए बना रहे हैं जिसको नहीं पता है उसके लिए भी ताकि कि किसी को ऐसा ना लगे कि हमने यह पढ़ा था यह नहीं पढ़ा था तो यहाँ पर देखिए non the gate का boolean expression पूछा है तो जो option a होए a plus b का बार यह हो जाएगा आपका nor gate का और a plus b यह हो जाएगा और gate का a into b यह हो जाएगा end gate का और जो a into b का बार है यह ही हो जाएगा आपका non the gate का means she is the right answer देखिए अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक किजिए दूस्तों के सांथ शेयर किजिए और अभी तक अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो पिलिज कर लिजिए next is the resistance of an ideal emitter is तो देखिए यहाँ पर आगया है questions ideal emitter का resistance पूछ रहा है तो पिछले slide में ही हमने बता तिया है कि जो ideal का जो आपका होता है resistance वो होता है zero और voltmeter का infinite तो यहाँ पर d is the right answer next is which of the following is diamagnetic तो यहाँ पर देखिए diamagnetic कैसे पहचानेंगे तो यहाँ पर हम एक आपको ट्रीक बता रहे हैं कि अगर आपका number of electron अगर आपका even हो तो यहाँ आपका होता है diamagnetic और अगर number of electron अगर आपका odd हो तो आपका होता है आपका pyramagnetic तो यहाँ लोग ट्रीक होता है यह याद रखने के लिए लेकिन इसमें भी exception होता है कि कि number of electron अगर number of electron अगर आपका exception में अगर क्या क्या हो 10 और 16 यह अगर हो ना तो यहाँ पर देखिए फिर भी यह diamagnetic नहीं होता है यह भी होता है pyramagnetic ठीक न तो यह आपको याद रखना exception में यह होता है और इस तरह से तो यहाँ पर देखिए जो एने है एने में आपका कितने electrons है 11 जो की odd है तो odd है तो यह आपका pyra हो जाएगा और यहाँ आपका पर o2 में आपके कितने electrons है 16 तो 16 इलेक्ट्रोन है तो यह even है तो even देखकर के आप लोग को लएगा कि यह diamagnetic होगा पर यह diamagnetic नहीं है कि यहाँ पर हमने exception में बताया है कि 10 और 16 के number of electron के case में आपका वो even तो होता है पर वो dia नहीं पायरा होता है तो यह भी आपका pyra हो जाएगा और जो अब आप लोग confused हो जाएगा calcium में और n2 में तो यहाँ पर देखिए जो calcium होता है इसमें आपका d orbital खाली होता है बैकेंट होता है d orbital तो यह भी क्या हो जाएगा आपका pyra हो जाएगा बाकी वाज़ा n2 में आपके कितने होता है 14 आपका even है तो यह आपका हो जाएगा यानि इसका right answer जो है आपका हो जाएगा d is the right answer into चलिए अब आई होब कि आपको समाज आ गया होगा अप लोग यह चीजे याद रखना यह ट्रेक और exception भी साथ में क्योंकि exception वाला option जरूर होगा confuse करने के लिए तो यह चीजे आप लोग याद रखेगा तो चलिए अब next question देखते हैं next is which of the flowing is not SI unit of magnetic flux तो देखिए यहाँ पर not पूछा है अब अच्छे जल्दबाजी में carefully questions नहीं पढ़ते हैं और जल्दे से वह सोचेंगे कि SI unit पूछा है magnetic flux का तो जो है वह याद वहीं मार करके चले आएंगे तो इसलिए exam hall में आप लोग paper में आप लोग अच्छे से questions को read कीजिएगा next is which of the flowing is not SI unit of magnetic flux तो देखिए यहाँ पर not पूछा है अब अच्छे जल्दबाजी में carefully questions नहीं पढ़ते हैं और जल्दे से वह सोचेंगे कि SI unit पूछा है magnetic flux का तो जो है वह याद वहीं मार करके चले आएंगे तो इसलिए exam hall में आप लोग paper में आप लोग अच्छे से questions को read कीजिएगा carefully पढ़िएगा अगर वीडियो देखा है तो उसमें हमने बताया है कि जो henry होता है वह होता है आपका self inductance का आपका unit होता है तो यहीं जो है आपका magnetic flux का आपका unit नहीं होगा तो henry age is the right answer और बाकी यह सब जो है आपके magnetic flux का आपके unit होते हैं और henry नहीं होता है तो d is the right answer तो चलिए next question देखता है next is the power factor of a coke coil is about zero यानि यहाँ पर b is the right answer वह आपका zero होता है nearly zero होता है तो अब next question देखता है next is a radio wave of constant amplitude is generated by oscillator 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 आपका option number d में है next is the equivalent capacity between a and b is तो यहाँ पर a and b के बीच में जो है equivalent capacity पुछा है तो यहाँ पर देखिए यह क्या लगा है आपका capacitance लगा है not register तो यह दोनों किस में है parallel में है तो यह directly add हो जाएंगे अगर यहीं अगर resistance में देखते तो उसमें series में अगर लगा होता है न series में तो वह directly add होता है लेकिन अगर capacitance में है तो उसमें parallel वाले add होते है भी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ए एक से जाएंगा तो और टो अपसे हो जाएगां और फिर यहाँ पर क्रद्लागा है और कि तो माइक राड का और यहाँ यहाँ पर भी हो जाएगा यहाँ पर तो इसके between में निकलना है और आपका किसमें, आम सिरीज में तो जब अब इसमें सिरीज में आता है न तो इसके लिए आप लोग को फर्मूला होता है क्या One of One C equivalent is equal to One upon C1 plus One upon C2 तो यह ऐसे ही चला जाता है ठीक ना तो इसको हम directly directly solve करने के लिए इसको हम directly अगर दो केपिसिटेंस है तो आप लोगे फर्मूला याद रखिएगा directly c equivalent is equals to दोनों को multiply कर देजिए ठीक ना उपर दोनों को multiply कर देजिए और फिर नीचे दोनों को add कर देजिए दोनों को add कर देजिए तो यहां से आपको ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी यहां से तो उपर दोनों को multiply करेंगे तो यहां पर क्या है अपका 50 sorry 5 माइक्रो फेराड है और यहां पर 4 माइक्रो फेराड है तो फाइफ फोर जा 20 ओफवन इसको अब दोनों को add करेंगे तो 9 हो जाएगा तो माइक्रो फेराड तो इसका right answer हो जाएगा 20 by 9 माइक्रो फेराड यहां पर a is the right answer हो जाएगा तो आई होप कि आप को समय से आ गया होगा तो चलिए आप नेक्स्ट कोचन देखते हैं next is the what angle do two electric fields intersect each other तो यहां पर बोल रहा है कि किस एंगल पर दो electric field lines intersect करेगी एक दूसरे को तो यहां पर देखिए यहां पर जो प्रॉपर्टी होते हैं electric field lines के कि वह जो है न कभी एक दूसरे को intersect नहीं करती तो यहां पर answer हो जाएगा do not intersect तो बहुत वाचे ऐसे होंगे जिनको पाता नहीं होगा और वह एंगल देखेंगे तो इन ही एंगल में से कोई एक option mark करके चले आएंगे तो यह सब प्रॉपर्टी हमने जो सब्जेक्टी कोचंस का बनाये हैं उसमें सारी चीजे हमने बताई हैं अगर नहीं देखें हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं आप लोग आँ से देख सकते हैं तो चलिए आप नेक्स देखते हैं या shortage wavelength पूछे या frequency पूछे आप सभी चीजे बता सकते हैं एक ट्रीक से तो चलिए वो ट्रीक हम बता रहे हैं और वो ट्रीक आप लोग के लिए ही है वो आप लोग को बहुत जल्दी याद हो जाएगा मुझे पाता है तो चलिए वो ट्रीक क्या है वो है रेडियो मीर्ची I love you X girlfriend तो यह हो गया यहाँ रेडियो से आपका हो गया रेडियो वेब एम से microwave हो गया आई से infrared हो गया L से light हो गया U से ultraviolet हो गया X से X rays हो गया और G से gamma rays हो गया तो यह होता है इसी order में होता है तो देखिए इस में अगर top to bottom अगर जाएंगे तो आपका wavelength है वो decrease करता है और frequency increase करती है तो आपको यहाँ पर पूछ सकता longest wavelength किसका होगा तो top to bottom जाने पर decrease हो रहा है तो radio wave का longest हो जाएगा और gamma rays का आपका shortage हो जाएगा वह इसे अगर frequency पूछ दे तो frequency आपको और top to bottom जाने पर आपको क्या हो रहा है increase कर रहा है तो इसका frequency सबसे ज़्यादा हो जाएगा आपका maximum होगा गामा rays का और जो radio wave का frequency है सबसे कम हो जाएगा तो यह चार questions जो की आते रहते हैं objective type में तो यह चारों चीज़े आप लोग longest wavelength तो longest किसका हो जाएगा radio wave का means a is the right answer I hope कि यह ट्रीक आप लोग अच्छे समाझ आ गया होगा एक कोहचान सबको अच्छे समाझ आ गया होगा तो इसके लिए तो एक लाइक बनता ही है और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर कर सकते हैं अ कि दम मेजटेटी चारज केरीयर इं पी टाइफ सेमिकंड़क्टर देखिए ये वी कोचान है गया मैंने पिछले और यह question में बताया था तो इसमें यह थ initiatives पे डिचल थिए यह थे मोर्ष टो अब नेक्स्ट देखते हैं आइडियल एमिटर का आपका क्या होता था ? 0 होता था और बोल्ट एमिटर का आपका infinite होता था तो यह इस दर आइट आइट आपसा next is the resistance of two bulbs of 25 watt 220 volt and 100 watt 220 volt will be higher तो यहाँ पर higher resistance पुछाए तो यहाँ पर आप लोग को याद रखने वाले एक चीज है power is equal to होता है आपका b square by r तो यहाँ पर देखिए जो b है वा दोनों में same है 220 volt, 220 volt तो यहाँ पर b से हमें मतलब नहीं है यहाँ पर हमें मतलब है r और p से power से तो यहाँ पर देखिए higher पूछा है ना तो r जो resistance है इसको higher होने के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा power को कम करना पड़ेगा pi अगर power minimum होगा अगर decrease करेगा तो resistance जो है आपका higher होगा तो इसके लिए जिसका power कम होगा minimum होगा उसका resistance higher होगा तो यहाँ पर किसका power जो है कम है वो है 25 का तो इसका power जो है आपका मिन इसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ठीक ना यह माइनस ने यह पॉइंट है तो चलिए next question देखते हैं next is the SI unit of surface density of charge यहाँ पर surface density of charge पूछा है तो वह equal होता है q by area यानि charge by area तो charge का हो जाएगा आपका कुलंब और area का हो जाएगा आपका meter square तो यहाँ पर देखिए right answer क्या हो जाएगा कुलंब पर meter square means यह is the right answer तो अगर option में अगर ऐसा ना दे one करके total 50 questions को solve किये with full solution I hope कि आपको हर questions का solution अच्छे से समाझ आ गया होगा आपने सारी point note की होगी इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई doubt है तो नीचे comment करके हमें बता सकते हैं उसका reply हम जरूर से करेंगे वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लिजिए तब तक के लिए बाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंकी सो मच फ़र वाचिंग